जितिया जो है वो छः को है या सात को है? जी हाँ, निर्जला व्रत छः तारीख को रखना है या सात तारीख को रखना है। जी हाँ, नहा खाए में क्या खाना है और इसका नियम क्या होता है, ओठगन कैसे बनाया जाता है और पारण किस विधि से किया जाता है। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस ज़रूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। जी हाँ, आज के वीडियो में बताने वाली हूँ, सबसे पहले बताने वाली हूँ, जी हाँ, नहा खाए। कन्फ्यूजन हो गया है तो बहुत लोग छः को, जी हाँ छः को करेंगे और गूगल पे जो है और बहुत सारे पंडित कहते हैं पाँच तारीख को, तो वो चीज़ आप जिस दिन नहा खाए करें उस दिन कर सकते हैं। और इसमें क्या खाया जाता है, जी हाँ, झिगनी, रमझिगनी भी बोलते हैं, तुरई भी बोलते हैं बहुत जगह, तो वो चीज़ खाया वो, और नोनी का साग, जी हाँ, ये दोनों की सब्जी मिला के, साग अलग भी उन लोग बनाते हैं या साथ में ही बना देते हैं। मैं अपनी बात करूँ तो मेरे यहाँ दोनों मिला के बना दिया जाता है और सबसे पहले निकाल दिया जाता है पितरों के लिए। उसके बाद उसी दिन पुआ पूरी बनता है, उसको भी सबसे पहले निकाल दिया जाता है, दही निकाला जाता है। और उसके बाद जी हाँ, बहुत जगह तेल खैर चढ़ता है और वो भी नदी पे जाके पितरों को दिया जाता है। हमारे यहाँ ये नियम नहीं है तो हमारे यहाँ ये नहीं होता है, सिर्फ झिगनी की सब्ज़ी बनती है और कांदा की सब्ज़ी बनती है और उसके बाद आ, नोनी नोनी का साग जो है वो तीनों मिक्स करके बनाते हैं और इसमें सेंधा नमक का यूज होता है। और पुआ पूरी इस दिन सारे पकवान बनता है और नहा खाए किया जाता है। उसके बाद दो मास के कारण बहुत लोग जो है वो पहली बार अगर जितिया उठाना चाहते हैं तो प्लीज़ आप लोग ना उठाएं, क्योंकि इसमें जो है कोई भी अच्छा काम और ये जो है वो आप एक बार उठा लेती हैं तो फिर छोड़ना नहीं रहता है। और ये अच्छे काम जो है, जी हाँ, अच्छे व्रत, अच्छा व्रत जो है वो आप अगले साल उठाएं। जी हाँ, दो मास के कारण बहुत लोग नहीं उठा सकते हैं। और कहा जाता है पीरियड, जी हाँ, पीरियड में करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो पीरियड में आप कर सकती हैं, फास्ट कर सकती हैं। अगर पूजा होता है तो आपके घर में जो बड़े करते हैं, आपकी सासू माँ, मदर इन सासू माँ करती हैं, जेठानी करती हैं, वो वो लोग जो है वो पूजा कर देंगी, आपको फास्ट करके रखना होता है। और खड़ जितिया जो कहते हैं, जी हाँ, खड़ जितिया में खड़ भी नहीं तोड़ा जाता है, तो आप हो सके तो पहले, जी हाँ, सरगी से पहले ब्रश कर लें या दातुन कर लें, दातुन ही किया जाता है, दातुन कर लें। और जब आप शाम में नहाएं पूजा के लिए तो उंगली से अपने हाथों को कर लें, क्योंकि मजबूरी है और कहा जाता है खड़ जितिया नाम ही है तो खड़ भी नहीं तोड़ा जाता है, तो इसीलिए दतमन तोड़ना तो और पाप हो जाएगा, तो इसीलिए आप लोग इस इस दिन उंगली से ही ब्रश कर लें और नेक्स्ट डे जो है वो पारण उरण करने के बाद ही अपना ब्रश से अच्छे से मुंह धो लें। उसके बाद जी हाँ, निराज ओठगन खाया जाता है। ओठगन का टाइम जो होता है वो तीन बजे से लेके चार बजे तक आदमी ओठगन कर लेता है। उसके बाद पूरी तरह से फास्ट किया जाता है और इस दिन जो है बहुत नियम किया जाता है। जी हाँ, बोला जाता है कि झाड़ू भी नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि झाड़ू अगर माँ लगाती है तो जो भी कीड़ा मकोड़ा होता है वो मर जाता है और उससे वो जो पाप होता है उसके बच्चे पे लगता है। तो इसीलिए इस दिन झाड़ू भी हल्का फुल्का लगा ले, पूरे अच्छे से ना लगाए, क्योंकि आपसे किसी की क्षति ना हो, किसी को दुख ना पहुंचे। इसीलिए हो सके तो आपके घर में बच्चे समझदार हो तो बच्चे से ही लगवा ले। और उसके बाद जी हाँ, फास्टिंग किया जाता है। तो फास्टिंग में बहुत जगह कुछ भी नहीं, सिर्फ व्रत करके रखा जाता है। और जितिया जो है शाम में जितिया की कथा कह सुन के और उसके बाद तोरई के जो पत्ता होता है उसी पे जितिया रखा जाता है और सोना का जितिया धागा और ये रख के कथा सुन के और उसके बाद बच्चे को पहना के ही माँ पहनती है। तो मेरे यहाँ भी ऐसा होता है, लेकिन मेरे यहाँ अलग होता है। पितृपक्ष में बहुत लोग कपड़ा नहीं पहनते हैं, नया कपड़ा नहीं निकाला जाता, बट मेरे यहाँ जो है वो मुझे अर्घ देना पड़ता है। मैं देती हूँ, मेरी मदर इन लॉ देती हैं, दोनों आदमी अर्घ देते हैं। और अर्घ देने के बाद जो भी जो पत्ते पे रखती हूँ, सूप पे जो रखती हूँ जितवा जितिया नेनुआ के पत्ते पे, वो ला के फिर कथा सुन के फिर अपने बच्चे को पहनाती हूँ और उसके बाद मैं पहनती हूँ। तो इस तरह से करती हूँ। जी हाँ, ओठगन का ओठगन जो है वो नहा खाए के दिन ही बनाया जाता है और उसमें बहुत तरह से घी डाला जाता है और उसको एकदम मोटा जितने घर के जेंट्स हैं उसके लिए बनाया जाता है। तो मेरे घर में पहले बनता था चार, चार नहीं पाँच बनता था और अब एक्स्ट्रा एक बन गया क्योंकि मेरा ये बेटा है कुंज, उसका भी बनता है। और उसके बाद जी हाँ, जब हम लोग उठते हैं ओठगन करने के लिए तो ओठगन नाम ही ओठगन है, तो दोनों गेट पे रख दिया जाता है। और उसके बाद जब हम लोग सरगी करके उठ जाते हैं तो फिर उसको उस रग के फिर प्रणाम करके ओठगन को उठाते हैं और फिर छत पे जाते हैं। जी हाँ, छत पे अंधेरा में जाके और बहुत जगह पत्ते पे, नेनुआ के पत्ते पे रखा जाता है, पितरों को दिया जाता है। हमारे यहाँ ऐसा नहीं, हमारे यहाँ कराकट पे ही रख दिया जाता है पितरों के लिए, पितरों के नाम से। और इस तरह से होता है। ये नहा खाए की विधि मैं थोड़ा सा बता दी और कन्फ्यूजन अब दूर करूँगी आप लोगों की। जी हाँ, बहुत लोग जो है वो पाँच छः तारीख को नहा खाए करेंगे, क्योंकि कहा जाता है, बहुत लोग कह रहे हैं कि अष्टमी और नवमी अगर मिक्स हो तो इसमें जितिया नहीं किया जाता है, तो इसीलिए सप्तमी को, अब बहुत लोग सुख शनिचरी के कारण भी बोलते हैं शनिचर को पारण अच्छा नहीं होता है, तो इसलिए बहुत लोग जो है वो शनिवार को व्रत रखेंगे। जी हाँ, सात तारीख को व्रत रखेंगे और आठ तारीख को, जी हाँ, आठ तारीख को पारण करेंगे। जो सात को करेंगे वो छः को, जी हाँ, शुक्रवार को वो नहा खाए करेंगे। और जो शुक्रवार को करेंगे व्रत करेंगे निर्जला व्रत, वो छः तारीख, पाँच तारीख I means गुरुवार को, जी हाँ, गुरुवार को नहा खाई कर लेंगे। और अगर पारण की बात करूँ तो पारण में जो है कच्चे दूध जो होता है उसको मुंह तुलसी के साथ मुंह में लगाया जाता है, उसके बाद पारण किया जाता है। तो जितना मुझे नॉलेज था जी हाँ जितिया के बारे में, निर्जला व्रत के बारे में, तो वो मैं बता दी। और मैं नया साड़ी पहन के ही अर्घ देती हूँ, मेरी मदर उन देती हैं। और बहुत जगह जो होता है वो अलग-अलग नियम होता है, आपके घर में अलग होगा, आपके घर में जिस तरह से नियम होगा आप उस तरह से करें। और आपके अगल-बगल जब करें, जी हाँ, अगर वो 7 को करते हैं तो 7 को करिए, अगर 6 को कर रहे हैं तो 6 को करिए। तो कैसा लगा आप सभी को हमारा ये छोटा सा वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.